असलाव लेकूम। आज हम लोग लेके आए हैं। ड्राइफ्रूट चिक्कि आइघै देखते है इसमें । देखिये लिए कजुरी काजु लिया, इसको हमने 2 टुकड़े में काट लिया है। बदाव लिया, इसको हमने 2 टुकड़े में काट लिया कम भी कर सकते हैं इससे चीनी ड्राइफ रूट भी आप अपने पसंद से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो वो डाली आप उसमें आइए बनाते हैं देखे हमने एक कढ़ाई चड़ा दिया उसमें एक चम्मत देशी घी डाला अब इसमें राइफ रूट जो है फ्राइब थोड़ा उसके बाद बनाते हैं आइए देखते हैं घी गरम हो गया है अब इसको है कर लेते हैं इसको स्लो आज पर ही फ्राइब करिएगा बहुत तेज आज पर नहीं जल जाएगा जल्दी से और फिर क्रंची भी नहीं होगा इसलिए अच्छा क्रेंच होगा फिर दिखी यह हो गया है देखिए लाइट गोल्डन हो गया है इसको अब निकालते हैं इसी तरह इसी स्लो आज पर ही आप जो है सारे ड्राइब फ्रूट सिफ नारियल जो है लच्छा उसको आपने नहीं भूनना है इसी तरह बादाम और ड्राइब वो जो है अकरोट भी भून फिर चाशनी चड़ाते हैं गरी कल अच्छा जो है आप नहीं भूनिएगा क्योंकि वह बहुत जल्दी जल जाता है इसलिए उसको ऐसे ही डालना है यह देखिए यह भी हो गया इसको भी हम लोग निकाल लेते हैं देखिए इसमें हमने 100 ml पानी डालना है और 200 ग्राम चीनी डालना है इसको मेल्ट होने तक चलाते रहेंगे नीचे जो है यह जल जाएगी जब चीनी मेल्ट हो जाएगी तब इसको पकने के लिए छोड़ देंगे देखिए अब मेल्ट हो गई चीनी अब इसको पकने देंगे थोड़ा से पांस मिनिट के लिए आप इसको मीडियम आ अब हम लोग बटर पेपर लगा लेते हैं जिसमें हमको जमाना है ये देखिए ये प्लेट है ये प्लेट में हम ये बटर पेपर लगा के इसके उपर घी लगा लेते हैं देखिए इसको घी लगा के ग्रीस कर लेते हैं सानी से निकल जाएगी चिक्की ऐसे दो प्लेट में हम आपको अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो ये देखिए पानी लिजे एक कटोरी में, इसको ऐसे डाल लिए, तो थंडा हो जाए, उसको ऐसे हाथ में उठा के ये देखिए, ये गोल कर लिजे, देखिए ये जमने लगा ना, इसका मतलब ये हो गया है, इस तरह, अब आप को इसमें ड्राइफूर जमार है उसमें इलाइची पाऊटर udah देखे 5-6 इलाइची का पाऊटर हम अने कूट लिया है उसको डालते है यह नारिययल का लिच्छा है यह डाल देते हैं अरे यह ड्रायफूर्ट's है डाल देते हैं चलाने के बाद फॉरा इसको बस जमा दीजिया खुब अच्छे से मिक्स करने के बाद ये उपर नीचे आप इसको फॉरन जमा देते हैं देखिए ये हमने इसको डाल के फॉरन फटा फट करना पड़ेगा तब जमा दिया हमने बहुत तेजी ऐसे टैप करके इसको बराबर कर दीजेगा बहुत तेजी से जम जाता यह है कि एकदम खराब नहीं होता जमता नहीं है मगर यह है कि उसको बिगड़ भी जाएगा तो वह सही हो जाता देखिए जम गया थोड़ी दस मिनट के बाद हम इसको निकालते हैं अब दिखाते हैं इसको फिर हम बन के तयार हो गया है आप लोग इसको बनाईएगा और अच्छा लगे तो कमेंट करिएगा इसे लाइक करीगा शेयर करीगा सब्सक्राइब करेंगा अलाहाफिज